बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे जब प्रत्यावर्ती परिपथ में प्रतिरोध आर और संधारित्र सी श्रेणी क्रम में जुड़ा हो, तब उस परिपथ की प्रतिबाधा इम्पीडेंस कितनी होती है। हमने क्या किया, एक ऐसे रेजिस्टेंस वायर लिया और एक कैपेसिटर एक संधारित्र से क्या किया हमने, ऐसे जोड़ दिया और इसको हमने एसी सोर्स से जोड़ दिया, V equal to V zero sine omega T. हमने रेजिस्टेंस को जोड़ दिया आर और संधारित्र को सी, दोनों सीरीज में है। ऐसे जब यहाँ पर एसी सोर्स देंगे, वोल्टेज देंगे, तो इससे करंट फ्लो करेगी आई। ये करंट जो आई है यह आर में भी जाएगी और सी में भी जाएगी, दोनों में करंट बहेगी सी आई, दोनों में बराबर करंट जाएगी आई। ये जो हमारा रेजिस्टेंस वायर है, इसके जो दोनों एंड हैं, इसके सिरे का पोटेंशियल डिफरेंस विभवांतर हम मान लेते हैं वी आर है, और जो हमारा संधारित्र है इसके सिरे का विभवांतर पोटेंशियल डिफरेंस वी सी है। और हम लोग जानते हैं कि प्रतिरोध के अंदर बहने वाली धारा और प्रतिरोध के सिरे का विभवांतर वी आर दोनों समान कला में होते हैं, और संधारित्र में बहने वाली धारा और संधारित्र के सिरे का विभवांतर वी सी धारा आई से कला में पाई बाई टू पश्चगामी लैगिंग होता है। तो इसके बारे में नोट कर लेते हैं हम। जब प्रत्यावर्ती परिपथ में प्रतिरोध आर तथा संधारित्र सी श्रेणी क्रम में जुड़ा होता है, संधारित्र सी श्रेणी क्रम में जुड़ा होता है, तो दोनों में समान धारा आई प्रवाहित होती है।
प्रतिरोध के सिरे का विभवांतर we are तथा धारा आई समान कला में होते हैं, परंतु संधारित्र के सिरे का विभवांतर वीसी धारा आई से कला में पाई बाई टू पश्चगामी लैगिंग पश्चगामी होता है। बहने वाली धारा I equal to I zero sine omega T. प्रतिरोध के सिरे का विभवांतर V R equal to V zero sine omega T. संधारित्र के सिरे का विभवांतर V C equal to V zero sine omega T minus pi by two. यह दिखाता है आई और we are दोनों समान कला में हैं और आई और वी सी दोनों के बीच का कलांतर पाई बाई टू है। आई वी सी से पाई बाई टू आगे है, या कह सकते हैं वी सी आई से पाई बाई टू पीछे है। इसका फेजर डायग्राम जब बनाएंगे तो ऐसे आएगा। इधर है करंट I और इसी डायरेक्शन में होगा, इसी डायरेक्शन में होगा प्रतिरोध के सिरे का विभवांतर we are, और ऐसे ये करंट आई है, ये वी आर है, तो इससे पाई बाई टू पीछे होता है, तो यहाँ पर लिख दे रहे हैं V C, V C, V C pi by two, V C जो है आई से पाई बाई टू पीछे है। अब वी आर और वी सी के बीच का जो एंगल है वो 90 है, परपेंडिकुलर है। अब हमें इन दोनों का निकालना है रिजल्टेंट वी आर और वी सी का, तो एक बना दे रहे हैं ऐसे पैरेललोग्राम ऐसे, और यहाँ से हमने क्या किया, इसका जो डायगोनल होता है ये कहलाता है इसका रिजल्टेंट, ये है हमारा डायगोनल, ये है भी। हमें निकालना है वी आर और वी सी का परिणामी रिजल्टेंट, भी की वैल्यू कितनी होगी। वी आर व वी सी का परिणामी V is equal to under root, आप जानते हैं पाइथागोरस थ्योरम से निकाल लीजिए, तो हो जाएगा यह V R square plus V C square. V R है प्रतिरोध के सिरे का विभवांतर, वी आर बराबर ओम के नियम से होता है I R, इसमें बहने वाली करंट I है और इसका रेजिस्टेंस आर है, तो वी आर इक्वल टू होगा I R. यहाँ वी एल बराबर ओम के नियम से आई, आर के जगह पर यहाँ यक्स सी होता है तो लिखेंगे आई यक्स सी, तो यहाँ लिख सकते हैं ऐसे, ब्रैकेट में ना हो तो लिख दीजिए ऐसे, वी आर बराबर होगा I R और वी सी बराबर होगा आई यक्स सी, तब यह हो जाएगा भी बराबर under root I square R square I square X C square, या V is equal to I under root से बाहर हो जाएगा और यह हो गया R square plus X C square. I को डिवाइड कर दें तो यह हो जाएगा V by I is equal to under root R square plus X C square. Ohm के नियम से फिर देखिए, ओम के नियम से वी बाई आर क्या है, इस टोटल सर्किट का, इस परिपथ का रेजिस्टेंस है, प्रतिरोध है। लेकिन यह प्रतिरोध ओमीय प्रतिरोध, इसको बोलते हैं ओमीय, ओहमिक रेजिस्टेंस, ओमीय प्रतिरोध आर और धारतीय प्रतिघात सी के कारण है, इसलिए इसे प्रतिरोध न कह करके इसे कहते हैं परिपथ की प्रतिबाधा, इसको बोलते हैं इंपीडेंस। किससे लिखते हैं, जेड से। तो परिपथ की प्रतिबाधा जेड बराबर under root R square plus X C square. जहां Z इक्वल टू क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, Z equal to V by I भी होगा, या V zero upon I zero होगा, या V R M S upon I R M S होगा। ये याद रखना है आपको। Z किसके जगह पर लिखा जाता है, V बाई आई के जगह पर, V zero upon I zero के जगह पर। V बराबर V zero sine omega T, I बराबर I zero sine omega T. तो साइन ओमेगा टी से sine omega T cancel, V zero I zero. और V zero बराबर क्या होता है, V zero बराबर V R M S under root two, I zero बराबर I R M S under root two, under root two से under root two cancel, V R M S upon I R M S हो जाता है। ये कहलाता है परिपथ की प्रतिबाधा Z, या इसको लिख सकते हैं इसे Z is equal to under root R square plus X C बराबर होता है वन बाई ओमेगा सी, इसका क्या हो जाएगा स्क्वायर। या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं Z is equal to under root R square plus one upon omega बराबर होता है टू पाई एफ सी का हो जाएगा ये होल स्क्वायर। इसे कहते हैं परिपथ की प्रतिबाधा या इंपीडेंस, दोनों में से कोई भी याद रखिए। और इसको आप फार्मूला को कायदे से याद रहना चाहिए। रिजल्टेंट जो हमारा पोटेंशियल डिफरेंस है, ये भी फार्मूला है, resultant potential difference V equal to under root V R square plus V C square. Solve करते हुए आया तो निकल गया परिपथ की प्रतिबाधा। अब देखेंगे हमारा जो रिजल्टेंट पोटेंशियल डिफरेंस है, परिणामी विभवांतर जो भी है, V और I के बीच का कलांतर कितना है, कौन कितना आगे है या पीछे है। तो हम मान लेते हैं V और I के बीच का जो ये कलांतर है वो कितना है, फाई है। V और I के बीच का एंगल फाई है। तो उसको कैसे निकालेंगे, इसको आप पहले नोट कर लीजिए। माना परिणामी विभवांतर भी तथा धारा आई के बीच का कलांतर फाई है, इसलिए tan phi equal to, tan phi equal to ये है आप हमारा परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर का मतलब वी सी और बेस का मतलब we are. तो यहाँ लिखेंगे V C upon V R, और वी सी बराबर होता है आई एक्स सी, अब वी आर बराबर होता है I R, आई से आई कैंसिल, या लिख सकते हैं इसको टेन फाई बराबर एक्स सी बराबर होता है वन अपान ओमेगा सी और पहले से क्या है आर। ये कहलाता है धारा और वोल्टेज के बीच का कलांतर, निकल जाएगा फाई। इसमें याद रखना है कि वोल्टेज परिणामी जो विभवांतर भी है वो धारा आई से हमेशा कहाँ होगी, लैगिंग होगी, पीछे होगी, पश्चगामी होगी, और धारा आई इस परिणामी वोल्टेज से हमेशा क्या होगा, अग्रगामी होगा। इसे हमें याद रखना है। Tan phi equal to one upon omega C R. परिपथ का शक्ति गुणांक, पावर फैक्टर, कास फाई बराबर होगा, यहाँ से कास फाई, कास लेंगे तो बेस कितना है वी आर और हाइपोटेनियस कितना है भी, और भी इक्वल टू होता है I R अपान भी, या लिख सकते हैं R upon V by I, और भी बाई आई को जेड लिखते हैं तो आर बाई जेड। तो याद रखना है इसको, कास फाई बराबर ये भी फार्मूला आर बाई जेड, और जेड की वैल्यू आपको मालूम है कितनी होती है, under root R square plus X C square. इसे कहते हैं परिपथ का शक्ति गुणांक, पावर फैक्टर। इस पर एक न्यूमेरिकल देखिए, एक रेजिस्टेंस है आर है, यहाँ पर लिख सकते हैं R is equal to three kilo ohm और सी इक्वल टू दिया है zero point one micro farad, और यहाँ पर जो वोल्टेज लगाया गया है ten under root two sine पच्चीस सौ टी प्लस पैंतालीस। पूछा गया है इसमें बहने वाली धारा I R M S की वैल्यू बताइए, भी व आई के बीच का कलांतर फाई बताइए और शक्ति गुणांक बताइए। तो दिया क्या क्या है देखिए, आर इक्वल टू दिया है तीन किलो ओम और सी बराबर दिया है zero point one micro farad और वोल्टेज दिया है भी बराबर ten under root two sine पच्चीस सौ टी प्लस पैंतालीस डिग्री, ऐसे दिया हुआ है। हम जानते हैं V equal to V zero sine omega T और प्लस हमने कर दिया फाई, इतना होता है। अब तुलना करेंगे तो यहाँ से भी जीरो बराबर होगा ten under root two volt और ओमेगा बराबर हो जाएगा पच्चीस सौ टी।
सबसे पहले निकालना है I R M S कितना होगा। तो I R M S निकालने के लिए हमें जेड चाहिए, क्योंकि जेड बराबर होता है वी आर एम एस बटे I R M S, V zero upon I zero. तो निकालते हैं, देखिए कैसे निकलेगा। तो हम जानते हैं इसमें लगा हुआ है क्या, ये संधारित्र। तो संधारित्र के सिरे का जो प्रतिबाधा होती है एक्स सी बराबर होता है one upon omega C, one upon omega की वैल्यू है पच्चीस सौ और गुणे सी की वैल्यू है zero point one into ten to power minus six microfarad है, बदल दिया फैरेड में, one, one by omega C equal to इतना। तो यह इज इक्वल टू हो जाएगा, यह जाएगा ऊपर, या लिख सकते हैं इसको one by twenty five I into point one का मतलब होता है ten to power minus one, तो माइनस वन और माइनस सिक्स माइनस सेवन ऊपर जाएगा तो प्लस सेवन, तो यहाँ पर लिख दे रहे हैं थ्री जीरो और ten to power four, ten to power seven होगा तो थ्री जीरो नहीं बल्कि यहाँ पर कर दे रहे हैं फोर जीरो, और यहाँ पर क्या कर रहे हैं थ्री काटने के लिए। देखिए यहाँ पर ten to power minus six, point one का मतलब होता है ten to power minus one, ten to power minus one, ten to power minus six मिलकर के ten to power minus seven, और ten to power minus seven जब ऊपर जाएगा तो ten to power plus seven, तो ten to power plus seven में एक दो तीन चार जीरो यहाँ पे लिखा into ten to power three, दो जीरो से हमने दो जीरो काट दिया, पच्चीस चौको सौ, तो यह आ गया four into ten to power three ohm, या लिख सकते हैं four kilo ohm, four kilo ohm आ गया कितना, एक्स सी। अब देखिए इसमें हमें जेड चाहिए, तो याद करिए जेड बराबर अभी बताए हैं अंडर रूट आर स्क्वायर और plus X C square, under root R की वैल्यू है तीन तो तीन का वर्ग और एक्स सी की वैल्यू है चार का वर्ग, under root nine plus sixteen equal to twenty five equal to five kilo ohm. अभी जेड निकला, हमें निकालना है I R M S. याद करिए आपको बताया गया है जेड बराबर I R M S, V R M S बटा upon V R M S upon I R M S. तो यहाँ से I R M S is equal to V R M S by Z. और वी आर एम एस हमें नहीं मालूम है लेकिन निकाल सकते हैं। वी आर एम एस बराबर क्या होता है, वी जीरो, वी जीरो बराबर होता है, याद करिए आपको बताया गया है फार्मूला, वी आर एम एस बराबर V zero upon under root two, और वी जीरो की वैल्यू है ten under root two, ten under root two by under root two, यह हो गया टेन वोल्ट। तो वी आर एम एस के जगह पर टेन वोल्ट और जेड की वैल्यू कितनी आई है देखिए पाँच किलो ओम, तो किलो ओम है तो ten to power three ohm, इसको काट देंगे तो दो, यह हो जाएगा two into ten to power minus three ampere या टू Milli ampere. I R M S की वैल्यू आ गई two milli ampere. I R M S अभी पहला आंसर निकला। दूसरा पूछा है भी और आई के बीच का कलांतर, तो इसके बीच का कलांतर याद करिए, आपको बताया गया है टेन फाई बराबर होता है one upon omega C R. One upon omega की वैल्यू है पच्चीस सौ, सी की वैल्यू है point one into ten to power minus six, R की वैल्यू है three into ten to power three, kilo ohm में है तो लिखेंगे ओम में टेन टू पावर थ्री। इसको सॉल्व कर देंगे, पहले नोट कर लीजिए। इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए कितना आ रहा है, tan phi equal to, tan phi equal to one by eight, इसको लिख सकते हैं twenty five into ten to power two, point one और माइनस सिक्स मिल करके ten to power minus seven into three I into ten to power three, यह हो जाएगा one by twenty five into एक अंक और है थ्री, अब पावर का हिसाब करिए, तीन और दो मिलकर के पाँच, अब माइनस सात में से पाँच निकलेगा माइनस दो, माइनस दो ऊपर जाएगा प्लस दो यानी हंड्रेड, पच्चीस चौको सौ, चार बटे तीन, तो फाइव इक्वल टू आंसर हो जाएगा tan inverse four by three. दूसरा आंसर निकल गया। तीसरा पूछा है शक्ति गुणांक, तो शक्ति गुणांक का फार्मूला आपको मालूम है कास फाई। शक्ति गुणांक को क्या बोलते हैं? Cos phi. Cos phi equal to होता है आर बाई जेड। आर की वैल्यू है तीन और जेड की वैल्यू आई थी कितनी? पाँच। तो यह हो जाएगा फाई इक्वल टू कास या कास फाई, शक्ति गुणांक होता है cos phi equal to zero point six, इसका कोई मात्रक नहीं होता है। और कास फाई यानी शक्ति गुणांक, इसको पूरे को बोलते हैं शक्ति गुणांक। शक्ति गुणांक का मान हमेशा एक से क्या आता है? कम होता है, ये भी ध्यान रखिएगा। तो ये शक्ति गुणांक बराबर जीरो पॉइंट सिक्स। अगला क्वेश्चन दिया है, एक संधारित्र है, इसके सिरे पर इसका यहाँ पर जो एक्स सी है इसकी धारतीय प्रतिघात है वो तीस ओम है और इसका ओमी ओमी प्रतिरोध है वह चालीस ओम है। 200 वोल्ट, 250 वोल्ट का सोर्स दिया गया है। तो पूछा गया है संधारित्र के सिरे का विभवांतर कितना होगा और प्रतिरोध के सिरे का विभवांतर कितना होगा। संधारित्र के सिरे का विभवांतर वी सी और प्रतिरोध के सिरे का विभवांतर we are ज्ञात कीजिए। दिया है केवल आर इक्वल टू चालीस ओम और एक्स सी बराबर दिया है तीस ओम और भी बराबर दिया है 250 वोल्ट। तो लिखेंगे परिपथ की प्रतिबाधा जेड बराबर under root R square plus X C square. Under root R की वैल्यू चालीस का वर्ग और एक्स सी जो है तीस का वर्ग, तो यह हो जाएगा अंडर रूट सोलह सौ प्लस नाइन हंड्रेड, यह हो जाएगा पच्चीस सौ बराबर पचास ओम। जेड बराबर आ गया कितना, पचास ओम। अब जरा ध्यान देना है आपको, याद करिए आपको बताया गया है जेड बराबर होता है भी अपान आई। जेड बराबर भी अपान आई भी होता है, V zero upon I zero भी होता है, V R M S upon I R M S भी होता है। तो यहाँ से I is equal to हो जाएगा भी बाई जेड। भी की वैल्यू दिया गया है 250 और जेड की वैल्यू आई है 50, तो यह हो जाएगा कितना, पाँच एम्पियर। काट देंगे, आएगा पाँच एम्पियर। अब देखिए यहाँ पर नंबर एक, पहला आंसर क्या निकलेगा, संधारित्र के सिरे का विभवांतर वी सी बराबर होता है आई एक्स सी। वी सी बराबर क्या होता है, आई एक्स सी। आई दोनों में समान धारा बहती है, जब सीरीज में होते हैं तो I current इसमें भी जाएगी और I current इसमें भी जाएगी। तो इसके सिरे का विभवांतर वी सी बराबर ओम के नियम से भी बराबर I R, तो आई इसमें आर को क्या लिखते हैं, इसके आर को लिखते हैं एक्स सी। तो आई के जगह पर हो जाएगा फाइव और एक्स सी की वैल्यू दिया हुआ है तीस, तो यह हो जाएगा एक सौ पचास वोल्ट। नंबर दो क्या पूछा है, प्रतिरोध के सिरे का विभवांतर वी आर, तो वी आर बराबर हो जाएगा यहाँ पर I R, five into R की वैल्यू दिया हुआ है चालीस, तो यह हो जाएगा दो सौ वोल्ट।